नमस्ते दोस्तो जैपुर जायका में आपका फिर्श स्वागत है दोस्तो आज हम लस्सी बनाएंगे तो थोड़ी डिफरेंट होगी है लस्सी इसमें हम केसर और बदाम डालेंगे तो आएए बनाते इस हेल्दी सी लस्सी को तो लस्सी के लिए देखिए मैंने 15-20 वदाम रात को पानी में भीगो दिये थे सुबह ने मैंने अच्छे से छील लिया है और पानी से धो लिया है तो बिल्कुल साफ पानी कर लें इसका और इसे हमें दर दरा सा मिक्सी में दूद के साथ पीस लेना है तो बहुत फाइन पे इसे चार से पांच ग्लास हम रस्सी बना लेंगे यह देखिए मैंने दो ग्लास बिल्कुल ताजा दही लिया है खटा दही ना ले आप रस्सी के लिए इसे हम थोड़ा सा फेट लेंगे उसके बाद टेज के अकॉर्डिंग हम चीनी डालेंगे मैं यहां चार चमर चीनी ड अच्छे से मिल जाएगा अब इसमें देखिए एक छोटा ग्लास हम दूट डालेंगे दूट से थोड़ा इसका टेस्ट बदल जाता है खटा पन कम हो जाता है और बहुत क्रीमी सा टेक्षिर आता है और थोड़ा सा देखिए हम यहां केवड़ा एस्सेंस डाल रहा है यह आपके पास है तो आप डाले नहीं तो इसकिप करते हैं सिर्फ दो बून डालनी है हमें इसकी उसे बहुत अच्छी खुश्बू आएगी और इससे बहुत अच्छे से मिला लेंगे हम आप देखिए केसर का दूद डालेंगे हम तो थोड़ा सा केसर आप रख लें उपर से ग डालेंगे और दूद दही सब कुछ आप ठंडाई लें इसमें तो मिलाकर देखिए माई लसी रेडी हो गई है इसे सर्व कर लेता है हम तो देखिए कितना अच्छा कलर आया केसर की वज़े से बहुत अच्छी लसी बनी है ये और हर थोड़ा से इसके अंदर हम देखिए दूद की अधही के मलाई डालेंगे थोड़ा केसर और वदाम से हम उपर से गार्णिश करेंगे तो ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी लसी रेडी है तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें